हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel tech with IQ में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आपने वीडियो के थंबनेल में देख ही लिया होगा, pm kisan samman nidhi yojana के अंतर्गत किसानों के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। वो अपडेट क्या है और किसानों को उसमें क्या करना होगा, इसके बारे में पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में दूंगा। तो वीडियो में एंड तक बने रहना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर किसान भाई तक ये अपडेट पहुंच सके। एंड चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि हम जब भी इस प्रकार की कोई वीडियो बनाएं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यह जो अपडेट आया है pm kisan ekyc को लेकर आया हुआ है। pm kisan yojana के अंतर्गत e-kyc के न्यू ऑप्शन को ऐड कर दिया है। अब आप घर बैठे ही अपने मोबाइल की मदद से आधार OTP के माध्यम से अपनी e-kyc कर सकते हैं। एंड आधार OTP से KYC करने में पहले जो समस्याएं आपको आ रही थी उन्हें अब अच्छी तरीके से सही कर दिया गया है। अब आपको आपके CSC centre में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अपने मोबाइल की मदद से घर बैठे आधार OTP के थ्रू e-kyc करा सकते हैं। जैसे ही आप pm kisan के ऑफिशियल पेज पे आते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं OTP bessed e-kyc is available on PM Kisan portal. दोस्तों मैं आपको बता दूं, कुछ समय पहले सभी e-kyc के ऑप्शन को बंद कर दिया गया था CSC को छोड़कर, लेकिन अभी यहाँ पर फिर से आधार OTP के माध्यम से e-kyc के न्यू लिंक को ओपन कर दिया गया है। इस लिंक को यहाँ पर दो तीन दिन पहले ही ऐड कर दिया गया था, लेकिन यहाँ पर यह लिंक काम नहीं कर रहा था। लेकिन अब इस लिंक के माध्यम से e-kyc कंप्लीट हो रही है। तो अभी आप घर बैठे ही इस लिंक के माध्यम से e-kyc कर सकते हैं, जिसमें आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना है। जैसा आप सभी को पता है, यदि आप CSC के थ्रू e-kyc कराते हैं तो आपको उसमें पाँच रुपये चौंतीस पैसे का पेमेंट अपने CSC वॉलेट से कटाना होता है। लेकिन यदि आप आधार OTP के माध्यम से e-kyc कंप्लीट कराते हैं तो आपको यहाँ पर एक भी रुपये का पेमेंट नहीं करना है। आप फ्री में ही अपनी e-kyc करा सकते हैं। तो अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे आप कैसे आधार OTP के माध्यम से e-kyc कंप्लीट करा सकते हैं। आई होप आपको हमारे द्वारा दी गई यह छोटी सी जानकारी अच्छी लगी होगी। pm kisan samman nidhi का यह अपडेट आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना एंड शेयर भी कर देना। और चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लें ताकि हम जब भी इस प्रकार की CSC से रिलेटेड कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। हम मिलते हैं आपको एक और न्यू वीडियो के साथ में।